भाश्पार राश्ट्री अध्यक्ष जगत परकाश नड़ा अर्की विधान सबाक शेतर के बूथ दसेरन संजय चुआलिस क्राम केंदर भराडी गाड पहुंचे उनके साथ परदेश अध्यक्ष सुरेश कर्षप उपस्तित रहे इस दोरान जगत परकाश नड़ा ने बूथ अध्यक्ष चतर सिहां पालक भूप सिहां और बी एले हिरा लाल गरक से मुलाकात की सुरेश करशप ने कहा यह अपने आप में एक बड़ी बात है कि एक राश्ट्री अध्यक्ष बूथ सरकी बैठक लेने के लिए आये है यह हमारा राश्ट्री निर्ने है कि राश्ट्रिया और परदेश सरके सभी पदा दिकारी बूथ सरकी बैठक लेंगे भाजपर राश्ट्रे ध्यक जगत परकाश नड़ा ने बूथ के कारे करताओं से वारता करते हुए कहा कि हम सब को बूथ पर काम करना है और यहाँ मेरा सोभाग्य है कि मुझे यहाँ एक बूथ की बैठक लेने का मौका मिला है उन्होंने कहा कि संगर्ठन को मजबूत बनाने के लिए बूथ की ताकत को और बढ़ाना है इससे पार्टी को बल मिलता है संगाठन कोई भी निर्ने लेता है वो कारे करताओं के हक में होता है उन्हेंने कहा कि भाजपा इतना बड़ा संगाठन बन गया है कि आज हम सब एक बूत बैटक भी ले रहे हैं कॉंग्रेस ऐसा नहीं कर सकती राष्ट्य ध्यक्ष ने बूत के सभी कारे करताओं से समवात किया और धरातल पर वास्तु स्चिती भी जाने कारे करताओं ने इस कारे करम में अपने विचार भी राष्ट्य ध्यक्ष के समक्ष रखे तो पहुचे गा तो बढ़ाओ कैलेंडर को जेरम दिखेंगे, निहीं आखेंगे, भूदी दिखेंगे, को विरोधी भी आएगा, तो जो ऑलें उसको देखेंगा चार बार कि देखेंगे, आगा झाल झाल